Hello friends, welcome to crazy GK trick. Weekly current affairs session में मैं राजा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के सेशन में हम 11 से लेकर 17 जुलाई 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs को आपके लिए कवर करेंगे, जो भारत की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यदि आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो रूट एप्लीकेशन से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। रूट एप्लीकेशन का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों, यहाँ पर आपको मिलेगा डेली क्विज। सुबह पढ़िए और रात को अपना टेस्ट दीजिए, रिवीजन कीजिए। इस सेशन को मैंने इस प्रकार से डिजाइन किया है। इसका दो ऑब्जेक्टिव है। पहला ऑब्जेक्टिव है पूरे Weekly Current Affairs का रिवीजन कराना, दूसरा ऑब्जेक्टिव है टेस्ट लेना। तो कॉपी पेन लेकर के बैठिए, जितने भी प्रश्न मैं बोलूंगा उसका उत्तर आप कॉपी पे लिख लें और कमेंट बॉक्स पर भी लिखें। देखिए फ्रेंड्स, जीवन में कितनी ही परेशानी क्यों ना आए, कमजोर मत होना, क्योंकि सूरज की तपन से समंदर भी कभी सूखा नहीं करते। चलिए दोस्तों, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट Current Affairs देखते हैं। हाल ही में विंबलडन 2022 में महिला सिंगल्स का खिताब किसने जीत लिया है? दोस्तों, इनका क्या नाम है? इनका नाम है एलिना रायबकीना। क्या नाम है? एलेना रायबकीना। देखिए, पहला प्रश्न तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि एलिना रायबकीना किस देश की हैं? तो ये रूस मूल की हैं, लेकिन ये कजाकिस्तान के लिए खेलती हैं। किसके लिए खेलती हैं? कजाकिस्तान के लिए खेलती हैं। यहाँ और भी ऑप्शन है, आइए देख लेते हैं। वंस जेब्योर, ये ट्यूनेशिया देश की हैं। एशले बार्टी ऑस्ट्रेलिया की हैं। एमा रादुकानु ब्रिटेन की हैं। एलिना रायबकीना ने किसे हराया है? वंस जेब्योर को हराया है। कजाकिस्तान की एलिना रायबकीना, इन्होंने फाइनल में किसको हराया है? ओन्स जेब्योर को हराकर इस खिताब को अपने नाम कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब तक ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन ओपन, इन तीनों ओपन के विनर्स के नाम हमें मिल चुके हैं। तो आइए देखते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 के मेंस सिंगल्स का खिताब किसने जीता है। तो यह राफेल नडाल। राफेल नडाल किस देश के खिलाड़ी हैं? स्पेन के खिलाड़ी हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 का महिला सिंगल्स का खिताब एशले बार्टी ने दिया है। दोस्तों, यहाँ पे ऐश लगा हुआ है, मैंने आपको ट्रिक बताया था, ऐश ऐश ऑस्ट्रेलिया याद रखिएगा। राफेल नडाल किस देश के हैं? तो दोस्तों, जब कोई फेल होता है तो उसे बहुत ही पेन होता है, मैंने आपको ट्रिक बताई थी, आप स्पेन याद रखिएगा। फ्रेंच ओपन 2022 मेल सिंगल्स का खिताब राफेल नडाल ने जीता है। फ्रेंच ओपन 2022 महिला सिंगल्स का खिताब ईगा स्वितिएक ने जीता है। ये किस देश की खिलाड़ी हैं? कमेंट बॉक्स पर बताइए। विंबलडन 2022 का पुरुष सिंगल्स का खिताब हाल ही में नोवाक जोकोविच ने जीता है। देखिए फ्रेंड्स, दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा। हाल ही में विंबलडन 2022 में पुरुष सिंगल्स का खिताब किसने जीता है? तो उसका सही उत्तर है नोवाक जोकोविच। मैंने आपको पहले प्रश्न में विंबलडन 2022 में महिला सिंगल्स का खिताब बताया था। अब दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं पुरुष सिंगल्स का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता है।
दोस्तों, रोजर फेडरर किस देश के हैं? तो रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के हैं। किस देश के हैं? स्विट्जरलैंड के। मैंने आपको ट्रिक बताई थी, रोज हमें स्वीट नहीं खाना चाहिए, रोज हमें मीठा नहीं खाना चाहिए। डैनियल मेदवेदेव किस देश के हैं? ये रशिया के प्लेयर हैं। राफेल नडाल स्पेन के प्लेयर हैं। सर्बियाई पेशेवर टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच ने लंदन में विंबलडन 2022 को जीत लिया है। जोकोविच का ये 21वां ग्रैंड स्लैम है। दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किस खिलाड़ी ने जीता है, तो ये राफेल नडाल। जोकोविच के नाम टोटल सात विंबलडन खिताब हैं। देखिए friends, third important current affairs ये रहा। हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? In which state has PM Modi inaugurated Deoghar airport? तो दोस्तों, कहां पे किया गया है? झारखंड में। 12 जुलाई 2022 को झारखंड के देवघर में 16,000 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किसने किया है? पीएम मोदी जी ने किया है। पीएम मोदी जी ने इसके अलावा बाबा बैद्यनाथ धाम को सीधी कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए झारखंड के देवघर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है। इसे करीब 400 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत से बनाया गया है। 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है बाबा बैद्यनाथ। चलिए friends, fourth important current affairs देखते हैं। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश में इमरजेंसी का ऐलान किया गया है? तो दोस्तों, कहां पे किया गया है? आप जान गए होंगे, इसका आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका के राष्ट्रपति का क्या नाम है? गोटाबाया राजपक्षे। ये देश छोड़कर भाग गए हैं। कहां पर चले गए हैं? मालदीव चले गए हैं। राजपक्षे के देश छोड़ने से श्रीलंकाइयों का गुस्सा देखने को मिला सड़कों पर। दोस्तों, इसकी कैपिटल क्या है? कोलंबो है। कोलंबो की सड़कों पर प्रदर्शनकारियों ने जमकर उत्पात मचाया है। लोगों के उग्र विरोध को देखते हुए प्रधानमंत्री रानिल विक्रमसिंघे, जिन्हें अभी क्या बनाया गया है, पदभार दिया गया राष्ट्रपति का, इन्होंने इमरजेंसी का ऐलान किया है। विक्रमसिंघे को देश का कार्यवाहक राष्ट्रपति हाल ही में नियुक्त किया गया है। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं पांचवा महत्वपूर्ण प्रश्न। हाल ही में जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत को 146 देशों में कौन सा स्थान मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए फ्रेंड्स, याद रखिएगा, भारत को 135वां स्थान मिला है। ये जो रिपोर्ट है किसके द्वारा जारी किया जाता है? विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। दोस्तों, इंडेक्स ये भी बताता है कि जो पुरुष और महिला के बीच में अंतर है, अगर हम उनके बीच में गैप को खत्म करना चाहें तो हमें 132 साल लग जाएगा। पहला स्थान किस देश को मिला है? तो पहला स्थान मिला है आइसलैंड को। किस देश को? आइसलैंड को। इसके बाद नंबर आता है फिनलैंड का। किस देश का? फिनलैंड का। फिर है नॉर्वे, न्यूजीलैंड और चौथा है स्वीडन। रिपोर्ट में सबसे नीचे कौन सा देश है? रिपोर्ट में सबसे नीचे अफगानिस्तान है। कौन सा देश है? अफगानिस्तान है। दोस्तों, ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट सबसे पहली बार 2006 में जारी की गई। इस बार कौन सा संस्करण था? इस बार सिक्सटीन्थ एडिशन था।
चलिए दोस्तों, आइए बढ़ते हैं छठवें महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। हाल ही में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया गया किस देश में? तो दोस्तों, इसकी शुरुआत की गई हाल ही में अमेरिका में। कौन सा संस्करण था? अठारहवां संस्करण था। कब से शुरुआत किया गया? 15 जुलाई से ओरेगन, संयुक्त राज्य अमेरिका में। दोस्तों 2021 में इसका आयोजन होना था, लेकिन कोविड 19 महामारी की वजह से इसका आयोजन नहीं हो पाया। मैं आपको बता दूं, यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के बाद विश्व एथलेटिक्स ने रूस और बेलारूस के एथलीटों पर प्रतिबंध लगाया है। देखिए, last time world athletics championship कहां पर हुआ था? 2019 में कतर की कैपिटल दोहा में। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप का पहला एडिशन कब हुआ? 1983 में, कहां पर? फिनलैंड में। दोस्तों, सबसे अधिक मेडल 2019 में अमेरिका ने जीते थे। 2023 में कहां पर आयोजन होगा इसका? हंगरी की कैपिटल बुडापेस्ट में। 2025 में कहां पर होगा? जापान की कैपिटल टोक्यो में। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आइए बढ़ते हैं छठवें महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। हाल ही में रिमपैक 2022 नौसैनिक अभ्यास किस देश में आयोजित होने जा रहा है? तो देखिए, आप अपना आंसर कॉपी पे लिख लें। इसका सही उत्तर है अमेरिका। हाल ही में रिमपैक 2022 नौसैनिक अभ्यास कहां पर हो रहा है? अमेरिका में हो रहा है। अमेरिका में कहां पर हो रहा है? हवाई क्षेत्र के पर्ल हार्बर में हो रहा है। भारतीय नौसेना का स्वदेशी युद्धपोत, क्या नाम है इसका? आईएनएस सतपुड़ा और निगरानी विमान पी एट आई ने इस अभ्यास में भाग लिया है। रिमपैक का कौन सा संस्करण है? 28वां संस्करण है। कितने देश इसमें हिस्सा ले रहे हैं? 28 देश इसमें हिस्सा ले रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे हमने युद्ध अभ्यास की बात की है। आइए कुछ प्रमुख युद्ध अभ्यासों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। भारत और फ्रांस के बीच में कौन सा अभ्यास होता है? गरुड़ अभ्यास होता है। ठीक है, गरुड़ कौन सा अभ्यास होता है? गरुड़ अभ्यास होता है। चीन और पाकिस्तान के बीच में शाहीन सैन्य अभ्यास होता है। कौन सा? शाहीन। देखिए नेक्स्ट हम बात करेंगे जिमैक्स। तो जिमैक्स होता है भारत और जापान के बीच में। अल नगा, अल नगा किसके बीच में होता है? भारत और ओमान के बीच में। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं आठवां महत्वपूर्ण प्रश्न। हाल ही में विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया। तो विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 11 जुलाई को मनाया जाता है। थीम याद रखिएगा, a universe of 8 billion which expects a strong future for all, guaranteeing freedom and decision for all. ये दिवस की मनाने की शुरुआत 1989 में की गई संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा। दोस्तों, हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम पॉपुलेशन को कंट्रोल करें, क्योंकि हमारे पृथ्वी में सीमित संसाधन है और सीमित संसाधन का उपयोग सीमित जनसंख्या ही कर सकती है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने बात की है दिवस की, तो आइए जानते हैं महत्वपूर्ण दिवस के बारे में। हर साल राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है 1 जुलाई को।
विश्व जुनूस दिवस मनाया जाता है 6 जुलाई को। विश्व मलाला दिवस मलाला यूसुफजाई की याद पे मनाया जाता है हर साल 12 जुलाई को। मलाला यूसुफजाई को 2014 में नोबेल पुरस्कार मिला था हमारे भारत के कैलाश सत्यार्थी जी के साथ। कैलाश सत्यार्थी जी का संबंध मध्य प्रदेश के विदिशा जिले से है। बचपन बचाओ आंदोलन के लिए शांति का पुरस्कार मिला था। देखिए फ्रेंड्स, 26 जुलाई को मनाया जाता है कारगिल विजय दिवस। कौन सा दिवस मनाया जाता है? कारगिल विजय दिवस। चलिए दोस्तों, आइए बढ़ते हैं नाइन्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs की ओर। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में सबसे अधिक आबादी वाला देश कौन बन जाएगा? तो दोस्तों, सबसे अधिक आबादी वाला देश बन जाएगा भारत। देखिए फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको दे दूं, डाउनलोड कीजिए रूट एप्लीकेशन। यहां पर आपको मिलेगा लाइव बैचेस। बहुत सारे विषयों के आपको लाइव बैचेस मिलेंगे, बहुत सारे कोर्सेस आने वाले हैं, बहुत सारे टीचर आने वाले हैं जहां पर आपको लाइव पढ़ाएंगे। अभी प्रेजेंट में यहाँ पर कौन-कौन से बैच चल रहे हैं? साइंस स्पेशल बैच जो कि मेरे द्वारा चलाया जा रहा है, history special batch, arithmetic special batch by Nishit sir, polity special batch by Pankaj sir. तो ये सारे स्पेशल बैचेस चल रहे हैं। आपको लाइव एनरोल करना है रूट एप्लीकेशन पर। यदि आपको इन सभी बैचेस को ज्वाइन करना है तो आप रूट एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहां पर आपको ये सारे बैचेस मिलेंगे। बहुत सारे अमेजिंग कोर्सेज आने वाले हैं, अपने बैचेस के लिए एनरोल करें। दोस्तों, कैसे पता चला कि भारत 2030 में सबसे अधिक आबादी वाला देश बन जाएगा? तो संयुक्त राष्ट्र की विश्व जनसंख्या संभावना वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट 2022 हाल ही में जारी किया गया, इसका 27वां एडिशन, और इसमें अनुमान लगाया गया है कि भारत 2023 में चीन को दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में पछाड़ देगा। चलिए दोस्तों, आइए बढ़ते हैं दसवें महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। तो दसवां महत्वपूर्ण प्रश्न आप सभी के सामने रहा। हाल ही में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के नए प्रमुख कौन बनाए गए? Who has become the new head of Goa Shipyard Limited? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है ब्रजेश कुमार उपाध्याय। दोस्तों, ये जो कंपनी है गोवा शिपयार्ड लिमिटेड, तो ये कैसी कंपनी है? तो ये सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी है और इसका काम क्या होता है? शिप बिल्डिंग, यानी शिप मैन्युफैक्चर करना। इसकी स्थापना 1956 में हुई है। हेडक्वार्टर कहां पर है? गोवा में है। वर्तमान में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड में निदेशक संचालन का कार्य कर रहे हैं ब्रजेश कुमार उपाध्याय। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बात हमने की नियुक्तियों की, तो आइए जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट नियुक्तियों के बारे में, अपॉइंटमेंट के बारे में। तो देखिए, परितोष त्रिपाठी हाल ही में एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। सुरंजन दास भारतीय विश्वविद्यालयों के संघ एआईयू के अध्यक्ष बनाए गए हैं। इलेवेंथ इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस देश को 1 जनवरी 2023 तक यूरो मुद्रा अपनाने की मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों, ये जो देश है ये है क्रोएशिया। देखिए फ्रेंड्स, यूरोपीय संघ के वित्त मंत्रियों ने क्रोएशिया को 1 जनवरी 2023 को क्रोएशियाई कुनो की जगह यूरो एकल मुद्रा अपनाने की अंतिम मंजूरी प्रदान की है।
क्रोएशिया यूरोजोन में बीसवां देश के रूप में शामिल हो गया है। आखिरी देश कौन था जो यूरोजोन में शामिल हुआ था, यानी उन्नीसवां देश बना था लिथुनिया। 2015 में यूरोपीय मुद्रा क्षेत्र में शामिल होने वाला अंतिम देश था। दोस्तों यहाँ पे यूरोपियन यूनियन की बात करेंगे तो यूरोपियन यूनियन 27 देशों का समूह है। पहले इसमें 28 देश थे, लेकिन इंग्लैंड इससे बाहर हो चुका है। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं बारहवां महत्वपूर्ण प्रश्न। हाल ही में अपनी इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो इस राज्य का क्या नाम है? इसका नाम है केरल। क्या नाम है? केरल। दोस्तों ये काम किसने किया है? Kerala fibre optic network limited. तो Kerala fibre optic network limited को दूरसंचार विभाग से इंटरनेट सेवा प्रदाता जो है इसे लाइसेंस मिल गया है। केरल फाइबर ऑप्टिक नेटवर्क जो है राज्य में हर व्यक्ति की इंटरनेट तक पहुंच को सुनिश्चित करेगा। यहाँ पर इमेज में आप देख रहे हैं, कमेंट बॉक्स पर बताइए कि केरल के प्रेजेंट में मुख्यमंत्री कौन है, कमेंट बॉक्स पर बताएं। चलिए फ्रेंड्स, आइए देखते हैं तेरहवां महत्वपूर्ण प्रश्न। हाल ही में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल किस राज्य में आयोजित किए जाएंगे? In which state will be thirty six national games be held? तो दोस्तों इसका आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? गुजरात राज्य में। कब से कब तक? 27 सितंबर से लेकर 10 अक्टूबर 2022 तक। पहला इवेंट 1924 में हुआ था। दोस्तों इसके पहले जो इवेंट हुआ था कहाँ पे हुआ था? केरल में हुआ था। अगला जो राष्ट्रीय खेल कहाँ पर होगा? मध्य प्रदेश में होगा। इस साल खेलो इंडिया कहाँ पर हुआ था? हरियाणा राज्य में इसका आयोजन किया गया था। फोर्टीन्थ इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा। हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में अमरनाथ धाम के पास बादल फटने से 15 से अधिक लोगों की मौत हो गई? तो दोस्तों प्रश्न ये नहीं पूछा जाएगा कि 15 से अधिक लोगों की मौत हुई, लेकिन आपसे पूछा जा सकता है कि अमरनाथ धाम जो है ये कहाँ पर है। तो जम्मू एंड कश्मीर में हाल ही में घटना देखी गई है। दोस्तों अमरनाथ की पवित्र गुफा के पास बादल फटा है, इसे हम क्लाउड बर्स्ट भी कहते हैं। इसमें 15 लोगों की मौत हो गई है। बादल फटने के कारण जो पहलगाम और बालटाल है, दोनों मार्गों से अमरनाथ यात्रा जो है अस्थायी रूप से स्थगित कर दी गई है। दोस्तों बादल फटना कैसी घटना है? कम समय में अचानक और जब बहुत ज्यादा वर्षा होती है तो उसे हम बादल फटना या क्लाउड बर्स्ट कहते हैं। ये जो घटना होती है अधिकांश कब होती है? जुलाई और अगस्त के महीने में होती है। देखिए friends, fifteenth important current affairs ये रहा। हाल ही में इनामुल हक, इनका निधन हो गया है। ये किस देश के इतिहासकार थे जिन्हें 2020 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये बांग्लादेश के इतिहासकार थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। ये प्रसिद्ध आर्कियोलॉजिस्ट थे, हिस्टोरियन थे और बांग्लादेश नेशनल म्यूजियम के पूर्व महानिदेशक थे डॉक्टर इनामुल हक। इनका कहाँ पे निधन हुआ है? ढाका में हुआ है। 2020 के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा 2016 में एकुशी पदक, 2020 में बांग्लादेश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान स्वाधीनता पदक से इन्हें सम्मानित किया गया।
दोस्तों मैं आपको बता दूं, बांग्लादेश की बात आ रही है। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका। बांग्लादेश के प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री का क्या नाम है? शेख हसीना। क्या नाम है? शेख हसीना नाम है। बांग्लादेश अपना विक्ट्री डे कब मनाता है? 16 दिसंबर 1971 को। देखिए friends, sixteenth important current affairs ही रहा। हाल ही में जून महीने का ICC player of the month award घोषित किया गया। ये अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? तो ये अवार्ड प्रदान किया गया जॉनी बेयरस्टो को। किसे प्रदान किया गया है? जॉनी बेयरस्टो को। आईसीसी ने जून 2022 के लिए ICC player of the month पुरुष की श्रेणी में इंग्लैंड के बल्लेबाज जॉनी बेयरस्टो, वहीं पे महिला श्रेणी में दक्षिण अफ्रीका के मैरीज़ान कैप को यह अवार्ड प्रदान किया गया है। इसकी शुरुआत कब से की गई है? 2021 में इसकी शुरुआत की गई है। ICC player of the month award हर महीने शानदार प्रदर्शन करने वाले क्रिकेट खिलाड़ियों को दिया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा दोस्तों, हाल ही में पहले वर्चुअल I to you to शिखर सम्मेलन में भारत की तरफ से किसने पार्टिसिपेट किया है? तो दोस्तों भारत की तरफ से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया है। दोस्तों यहाँ पे आई टू you to का मतलब क्या है? तो आई टू का मतलब है इंडिया एंड इसराइल और you to का मतलब है UAE and United States of America. दोस्तों यहाँ पे बता देता हूँ इस सम्मेलन में कौन-कौन भाग लिया। तो इस सम्मेलन में इसराइल के प्रधानमंत्री, इनका क्या नाम है? यायर लैपिड। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अमेरिका के राष्ट्रपति, इनका क्या नाम है? जो बाइडेन। और यहाँ पर देखिए आप यूएई के राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद अल नहयान इस मीटिंग में शामिल हुए हैं। इस वर्चुअल मीटिंग का मुख्य फोकस था the food security crisis and clean energy. देखिए फ्रेंड्स, अगला महत्वपूर्ण Weekly Current Affairs से रहा, शोहिदुल इस्लाम किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्हें डोपिंग उल्लंघन करने पर 10 महीने का प्रतिबंध लगाया गया है? तो दोस्तों शोहिदुल इस्लाम ये बांग्लादेश के क्रिकेटर हैं। दोस्तों किसने प्रतिबंध लगाया है? आईसीसी ने प्रतिबंध लगाया 10 महीने के लिए, क्योंकि दोस्तों इन्होंने ऐसे पदार्थ का सेवन किया है जो प्रतिबंधित की जाती है वाडा के द्वारा। शोहिदुल के यूरिन के जांच में क्लोमोफिन पाया गया है जो वाडा की प्रतिबंधित पदार्थ की सूची में शामिल है। दोस्तों वाडा क्या है? वाडा जो है अंतर्राष्ट्रीय खेलों के खिलाड़ियों के लिए प्रतिबंधित पदार्थों की जांच करती है। वाडा का फुल फॉर्म है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। दोस्तों इसका गठन 10 नवंबर 1999 में हुआ है। इसके प्रेसिडेंट है विटोल्ड बानका। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मॉन्ट्रियल कनाडा में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं nineteenth important weekly current affairs. हाल ही में किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर है आर के गुप्ता। राजीव कुमार भी यहाँ पे ऑप्शन में आई जान लेते हैं ये कौन है। तो Rajiv Kumar chief election commissioner हैं। दोस्तों अदर इलेक्शन कमिश्नर और हैं, इनका नाम है अनूप चंद्र पांडे।
दोस्तों यहाँ पे बात करें आर के गुप्ता की, इन्होंने टी श्रीकांत की जगह ली है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार हैं। अन्य चुनाव आयुक्त मैंने आपको बताया अनूप चंद्र पांडे हैं। दोस्तों भारत का जो निर्वाचन आयोग है देश के निर्वाचन संबंधी सबसे बड़ी संस्था है और ये एक संवैधानिक निकाय है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। कौन से भाग में है? भाग 15 में इसके बारे में बताया गया हमारे संविधान में। आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329 तक हमारे इलेक्शन कमीशन के बारे में बताया गया है। 25 जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन की स्थापना हुई। हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है नेशनल वोटर्स डे। तो देखिए friends, twentieth important weekly current affairs. चलिए फ्रेंड्स चलते हैं twentieth important current affairs की ओर। हाल ही में राजनीतिक दल Y S R Congress party Y S R C P के अध्यक्ष बनाए गए, आजीवन अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो इनका नाम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी। क्या नाम है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। इनका पूरा नाम है Yeduguri Sandeepti Jagan Mohan Reddy. Y S R C P party का फुल नेम क्या है? युवा जन श्रमिक रायथू कांग्रेस पार्टी। दोस्तों ये किसके बेटे हैं? आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री वाई एस राजशेखर रेड्डी के बेटे हैं। मार्च 2011 में कांग्रेस से अलग होकर के जगन मोहन रेड्डी ने वाई एस आर सी पी की पार्टी की स्थापना की थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं 2019 में आंध्र प्रदेश के ये सत्रहवें मुख्यमंत्री बनाए गए थे। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं twenty first important weekly current affairs. हाल ही में ऑस्ट्रियन ग्रैंड प्रिक्स 2022 का खिताब किस व्यक्ति ने जीता है? तो दोस्तों इनका नाम है चार्ल्स लेक्लर्क। क्या नाम है इनका? Charles Leclerc. मैंने आपको इंटरेस्टिंग सी ट्रिक बताई थी, ये किस देश के हैं याद कराने के लिए। तो देखिए चार लिखा हुआ है, चार। तो चार दोस्तों हमें चार मोनाको बिस्किट खाना है, हमें चार मोनाको बिस्किट खाना है। तो किस देश के हैं? मोनाको के हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट है मैक्स वेरस्टेपन, ये नीदरलैंड के प्लेयर हैं। लुइस हैमिल्टन, ये किस देश के प्लेयर हैं? इंग्लैंड ब्रिटेन के प्लेयर हैं। कार्लोस सैंस, ये स्पेन के प्लेयर हैं। किस देश के प्लेयर हैं? स्पेन के प्लेयर हैं। दोस्तों हाल ही में ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 को किसने जीता है? कार्लोस सैंस ने। ये फरारी के लिए राइड करते स्पेन देश के हैं। Canadian grand prix Max Verstappen ने जीता है। Bahrain grand prix Charles Leclerc ने। Austrian grand prix Charles Leclerc ने। मोनाको ग्रैंड प्रिक्स को सर्जियो पेरेज ने जीता है। किस देश के प्लेयर हैं? मैक्सिको के हैं। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं 22 इंपॉर्टेंट Weekly Current Affairs. एशियाई अंडर 20 कुश्ती चैंपियनशिप में भारत ने टोटल कितने मेडल हासिल किए हैं? तो भारत ने टोटल 22 मेडल हासिल किए। कितने? 22 मेडल। इसका आयोजन कहां पर हुआ है? मनामा में, बहरीन की कैपिटल मनामा में। 22 पदक में भारत ने 4 गोल्ड मेडल, 9 सिल्वर मेडल, 9 ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए हैं।
पुरुषों के फ्री स्टाइल पहलवान सुजीत ने 65 किलोग्राम वेट कैटेगरी में भारत के लिए चौथा गोल्ड मेडल हासिल किया है। तीन अन्य गोल्ड मेडल किसने जीते हैं? प्रियंका, आरजू और अंतरीम ने जीते हैं। देखिए friends, twenty third important weekly current affairs. हाल ही में मारबर्ग वायरस रोग के संदिग्ध मामले किस देश में सामने आए हैं? तो दोस्तों हाल ही में जो मामले हैं घाना देश में आए। कहाँ पर? घाना देश में आए हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार घाना में मारबर्ग वायरस रोग के दो संदिग्ध मामले देखने को मिले हैं। मारबर्ग वायरस रोग जो है इबोला के जैसा ही बीमारी है। दोस्तों एक प्रकार से एक कैसी डिसीज है? संक्रामक रक्तस्रावी बुखार, यानी आपको बुखार आएगा और बार बार क्या होगा? ब्लड का लॉस होगा, ब्लड क्या होगा? लगातार निकलेगा। दोस्तों ये जो वायरस है चमगादड़ों के माध्यम से लोगों में फैल रहा है, फ्रूट बैट्स के माध्यम से ये बीमारी फैल रही है। मारबर्ग वायरस की अवधि कितने दिन की है? दो से इक्कीस दिन के बीच की है। दो से इक्कीस दिन के बीच की है। सितंबर 2021 में गिनी में एक मामले की इसकी पुष्टि हुई थी। चलिए फ्रेंड्स आइए देखते हैं twenty fourth important current affairs. हाल ही में अर्जुन बाबुतो ने आईएसएसएफ विश्व कप में कौन सा पदक जीता है? तो दोस्तों अर्जुन बाबुतो ने गोल्ड मेडल हासिल किया है। अर्जुन बाबुतो ने इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन इस विश्व कप में लुकास कोजेंस्की को हराकर सत्रह नौ से हराकर स्वर्ण पदक को हासिल किया है। इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन कहां पर हो रहा है? इजिप्ट कायरो में इसका आयोजन किया जा रहा है। यहाँ पे आइए बात कर लेते हैं इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट्स फेडरेशन की। इसकी स्थापना हुई है 1907, 1907 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? म्यूनिच जर्मनी में। कहाँ पर? म्यूनिच जर्मनी में। इसके प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर लिसिन। क्या नाम है इनका? व्लादिमीर लिसिन। देखिए friends, next important current affairs ये रहा। बर्मिंघम विश्व खेल 2022 में अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा वेन्नम ने कौन सा मेडल जीता है? तो दोस्तों इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। लेकिन फ्रेंड्स एशियाई खेलों में तीरंदाजी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा वेन्नम ने। अभिषेक वर्मा और ज्योति सुरेखा वेन्नम ने पेरिस में तीरंदाजी विश्व कप में कौन सा मेडल जीता है? गोल्ड मेडल जीता है। बर्मिंघम विश्व खेल का आयोजन कहां पर हो रहा है? बर्मिंघम अलबामा यूएसए में इसका आयोजन किया जा रहा है। कहां पर? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में इसका आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1981 में। 2025 में इसका आयोजन कहां पे किया जाएगा? चाइना में इसका आयोजन किया जाएगा। चलिए दोस्तों आइए देखते हैं twenty six important current affairs. हाल ही में भारतीय उद्योग परिसंघ के मनोनीत अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है आर दिनेश। क्या नाम है? आर दिनेश नाम है। यहाँ पे अन्य ऑप्शन भी दिए गए, आइए एक एक करके समझ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में लिखा है Paritosh Tripathi. Paritosh Tripathi SBI general insurance के नए प्रबंध निदेशक और सीईओ बनाए गए हैं।
बात करें CII की, यानी कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, इसकी स्थापना 1895 को हुई है और यह एक गैर सरकारी व्यापार संघ के रूप में स्थापित हुआ। दोस्तों यहाँ पे एक और ऑप्शन लिखा हुआ सुरंजन दास। तो सुरंजन दास कौन है? ये AIU के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। Twenty seventh important current affair से रहा, हाल ही में पीएम मोदी जी ने नए संसद भवन की छत पर राष्ट्रीय प्रतीक का अनावरण किया, इसकी ऊंचाई कितनी है? तो दोस्तों इसकी ऊंचाई है 6.5 मीटर। कितनी है? 6.5 मीटर है। ये जो राष्ट्रीय प्रतीक है इसका टोटल वजन है 9500 केजी, 9500 किलोग्राम। इसकी ऊंचाई है 6.5 मीटर और ये किससे बना हुआ है? ये कांस्य से बना हुआ है। दोस्तों भारत का ये जो राष्ट्रीय प्रतीक है सारनाथ में अशोक के सिंह स्तंभ की प्रतिकृति है, जिसे सारनाथ संग्रहालय में संरक्षित किया गया है। Twenty eighth important current affair से रहा, गिजोन शतरंज मास्टर्स का खिताब हाल ही में किसने जीता है? तो दोस्तों डी गुकेश ने जीता है। किसने जीता है? डी गुकेश ने। किसको हरा करके जीता है? ब्राजील के जीएम अलेक्जेंडर फियर को हराकर गिजोन शतरंज मास्टर्स का खिताब अपने नाम कर लिया है। इस साल का इनका ये चौथा खिताब था। दोस्तों हाल ही में मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी और दी थी, 2022 में भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर राहुल श्रीवास्तव बने हैं। भारत के सबसे पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? कमेंट बॉक्स पर बताइए। Twenty ninth important current affair से रहा, मिसेज यूनिवर्स डिवाइन का खिताब हाल ही में किसने जीत लिया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है पल्लवी सिंह। किसने जीता है? पल्लवी सिंह। भारत की हैं पल्लवी सिंह। इन्होंने दक्षिण कोरिया के ये ओसु शहर में आयोजित फाइनल में मिसेज यूनिवर्स डिवाइन का खिताब जीता है। ये कहाँ की रहने वाली हैं? यूपी में कानपुर की रहने वाली हैं। पल्लवी सिंह ने इसके अलावा 2020 में जयपुर में आयोजित मिसेज इंडिया का खिताब भी अपने नाम किया था। हाल ही में एक इंपॉर्टेंट Current Affairs मैंने आपको और भी बताया था। मैंने आपको बताया था कर्नाटक की सिनी शेट्टी हाल ही में मिस इंडिया 2022 बनाई गई हैं। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट Current Affairs ये रहा, नारायणन कुमार को किस देश ने Order of the Rising Sun Gold and Silver Star पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो दोस्तों हाल ही में जापान देश ने इन्हें Order of the Rising Sun Gold and Silver Star पुरस्कार से सम्मानित किया है। क्यों किया है? क्योंकि इन्होंने भारत और जापान के बीच में जो रिलेशनशिप है उसको मजबूत करने में काफी अहम योगदान दिया है। भारत और जापान के बीच में इकोनॉमिक रिलेशन को मजबूत करने की दिशा में कार्य किया है। दोस्तों ये सम्मान किसके द्वारा दिया गया है? कुमार को ये सम्मान चेन्नई में जापान के महावाणिज्य दूत, क्या नाम है इनका, तागा मासायुकी, इन्होंने दिया है। नारायणन कुमार की बात करें तो भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने सेवा दी है। दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे अवार्ड्स 2020 की। हाल ही में मिसेज यूनिवर्स डिवाइन बनाई गई हैं पल्लवी सिंह।
फील्ड्स मेडल 2022 जो कि मैथ्स के क्षेत्र में दिया जाता है, मैरीना वियाजोवस्का को मिला है। हाल ही में सिनी सेट्टी फेमिना मिस इंडिया 2022 बनाई गई हैं। हाल ही में आयुर्वेद रत्न पुरस्कार तनुजा निसारी को मिला है। अशोक सुता को सीआईआई गुणवत्ता रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। हाल ही में Khushi Patel Miss India world world Miss India world wide 2022 बनाई गई हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपसे क्वेश्चन करने वाला हूं जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। देवघर हवाई अड्डा किस राज्य में है? नोवाक जोकोविच ने अब तक कितने ग्रैंड स्लैम खिताब जीते हैं? जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? नेशनल गेम्स की शुरुआत कब की गई? बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर कौन है? इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पर देना है। डियर स्टूडेंट्स, ये था 11 से लेकर 17 जुलाई के Current Affairs का रिवीजन और टेस्ट। आशा करता हूं कि आपको पूरा सेशन बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स पर दें, टोटल मार्क्स बताएं कि आपने 30 क्वेश्चन में क्या अटेंड किया, क्या ऑब्टेन किया। दोस्तों, पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे तो फॉलो कीजिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो don't forget to subscribe and press the bell icon button. Keep liking, keep sharing your channel Crazy GK Trick. Thank you friends.